बॉलिवुट की रोमैंस की नहीं जाने वाले शारुक खान अचानक से फिल्म इंजिस्ट्री से गायव हो गये एक साल तक शारुक खान ने बॉक्स ओफिस पर एंट्री रही लेकिन वो मिस्टर खान है भई जब एंजी लेंगे तो घमासान इंट्री लेंगे फिल्म जीरो की नाकामियर प्रिके बाद इसे शारुक खान ने फिल्म इंजिस्ट्री से एक गैप लेने का मन बना लिया लेकिन अब शारुक तयार हो चुके हैं पूरी तरह से अपने फैस को फिर से जोर का छटका देने के लिए दरसल खबर यह है कि शारुक खान बहुत ही के लिए मिस्टर खान को साइन कर रहे हैं और शारुक खान ने इस फिल्म को करने के लिए अपनी हामी में पढ़ी है और अगर इस फिल्म में इसी साल काम करना शुरू हो गया तो साल 2021 तक दर्शक अपनी सुपर स्टार शारुक खान को फिर से बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाते कि अथा tomar के लिए अपशे कमद द्यूक फिलिए तो थो राज कुमार घरानी और कलिए साल मुना भाय काम करने का जा अफरा आप लेकिन तब शेमें शारुक खान ने एक करेकर रोपश नहीं पड़े होगा कि बेदे लिए उसके सान बढ कम से कम 25 साल तो हो गए जो एक ऐसे स्टार है एक ऐसी शक्सियत है जो नहीं चोटे पड़ी से लेकर बड़ी पड़ी तक इस तदह से काम किया कि कभी पीछे मुड़के नहीं नहीं देगा एक एक हिट और सक्सेस्पुल मुवी देने के बाद मिस्टर खान बने शारुक खान बने वही इंडस्ट्री आज जब उन्हें खोज रही है तो शारुक खान है गाया लेकिन शाहद अब बहुत ही ज्यादा इंतजार ना करना पड़े उनके फैंस को और बहुत ही जल्द शाहद उनके फैंस शालुक खान को वही रुमांटिक अंदाज में रुमांस करते नज जोड़े कयास लगाया जा रहा है कि इस फर में शारुक के अपोजट करीना कपुरकाउं परेंगी और करीना और शारुक की जोड़ी तो इससे पहले भी कारगर साबित हो चुकी है अब बल्ला देखना देखना होगा कि आने वाले दिनों में इन तीनों की तिकड़ी या फ सच होती है तो शारुक की आपके लिए गोल देना परचिनिटी होगी और हम यहीं उमीद करेंगी कि इस बार आपकी और राजकुमार हिरानी की जोड़ी सुपर सक्सेस रहे